हाय गाइस, आजकल बहुत सारे Minoxidil से मार्केट पूरा भर गया है। हर डॉक्टर नया Minoxidil देता है, आपको भी ऑनलाइन बहुत सारे ऑप्शन Minoxidil के दिख रहे हैं। यूएसएफडीए नाम की संस्था है, उसने Minoxidil के डोज डिफाइन किए हुए हैं। मोस्टली जैसे कि आपको पहले वीडियो में मैंने बताया कि Minoxidil का one M L five percent वाली कंसनट्रेशन यूज़ किए तो उससे अच्छा रिजल्ट मिलता था और साइड इफेक्ट फ्री था। तो यूएसएफडीए जो कि दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ बॉडी है, जो कोई भी दवाई सेफ़ है कि नहीं वो डिसाइड करती है, उसने फाइव परसेंट वाला Minoxidil अगर वन एम एल यूज़ किया जाए तो टोटली सेफ़ माना नॉर्मल लोगों के लिए जिनको बाल्डनेस का प्रॉब्लम आ रहा है। बाद में धीरे धीरे Minoxidil के अलग अलग वेरिएंट आते गए। तो Minoxidil का जो डोज होता है वो एक तो फाइव परसेंट मेल्स के लिए फाइनल किया गया, टू परसेंट फीमेल्स के लिए फाइनल किया गया, ये लोशन फॉर्म में यूज़ कर पाएंगे। तीसरा उनके और वेरिएंट आया कि अगर कोई पेशेंट में जल्दी रिजल्ट से या फिर वो इफेक्टिव नहीं हो रहा है तो उसका फीमेल्स में टू का फाइव परसेंट तक यूज़ कर सकते हैं, मेल्स में फाइव टू टेन परसेंट तक यूज़ कर सकते हैं। तो ये रेंज बढ़ती गई, फाइव की जगह पे टेन परसेंट वाला भी मार्केट में Minoxidil अवेलेबल होने लगा, जो ट्रीटमेंट ड्यूरेशन में यूज़ होता है। दूसरा, Minoxidil काफ़ी लोगों को सूट नहीं होता। काफ़ी बार आपने Minoxidil ट्राई किया होगा, या तो उससे अल्कोहल वाली स्मेल आ रही होगी, दवाई की स्मेल आ रही हो, तो स्काल्प में इरिटेशन, ईचिंग, डैंड्रफ, बाल फ्रीजी होना और कई बार हेयरफॉल बढ़ने वाले, ये कॉमन साइड इफेक्ट Minoxidil के आपने भी कभी फेस किए होंगे। तो कई लोगों को ये Minoxidil सूट नहीं हो रहा था, तो इसकी वजह से कंपनियों ने फॉर्मुलेशन चेंज किया। तो सबसे पहला अल्कोहल बेस्ड Minoxidil आता था, जैसे इंडिया में सबसे टॉप कंपनी मिनटॉप अभी भी टॉप पे है, बाकी सारी भी सिप्ला कंपनी का टूगेन है, बाकी फॉलीबूस्ट है, मिंटेन है, तो ऐसी बहुत सारी ब्रांड है जो Minoxidil बनाती है। उन सब ने नोटिस किया कि अल्कोहल बेस्ड Minoxidil हर पेशेंट को सूट नहीं होता, तो अल्कोहल में से अल्कोहल फ्री वेरिएंट्स में उन्होंने टेक्नोलॉजी चेंज करी। पहले के ज़माने में टेक्नोलॉजी पुरानी थी, Minoxidil का सॉल्ट जल्दी ऑयल सॉल्यूबल या वाटर सॉल्यूबल था नहीं, तो उनको पेनिट्रेशन बढ़ाने के लिए कि स्काल्प में जो एक्चुअली मात्रा जाए उसके लिए अल्कोहल बेस यूज़ किया गया कि अल्कोहल के अंदर डाइल्यूट करके वो डालते तो Minoxidil अच्छे से अब्जॉर्ब होता था। तो that's why Minoxidil का पहले अल्कोहल बेस ही वर्जन मिलता था। काफ़ी लोगों को उसके टॉपिकल साइड इफेक्ट से परेशान थे और अभी इसीलिए कंपनियों ने अलग अलग टाइप के रेंज लाए। तो Minoxidil के क्या क्या फॉर्म में अभी आपको ऑनलाइन मिलते हैं दवाइयाँ, तो मोस्टली लोशन बेस या सॉल्यूशन बेस मिलता है। Solution base either aqua base रहेगा, लिपिड बेस रहेगा या तो अल्कोहल बेस रहेगा। अगर आपका ड्राई स्काल्प है ओके, तो आपको लिपिड बेस यूज़ करना चाहिए। अगर आपको डैंड्रफ प्रोन स्काल्प है तो सॉल्यूशन बेस यूज़ करना चाहिए। और थर्ड, अगर आपका एक्सट्रीमली ऑयली स्काल्प है तो आप सोच सकते हो कि आप अल्कोहल बेस भी आपको सूट करेगा। तो आपको कौन सा बेस सूट करेगा, ये तीनों में से एक है। अगर आपका सेंसिटिव स्काल्प है, अगर आपको Minoxidil लगाने से उसमें कुछ कंटेंट होता है प्रोपिलीन ग्लाइकोल या उससे सेंसिटिविटी है, इन that terms आप फोम बेस्ड Minoxidil भी यूज़ कर सकते हो। और लास्टली अगर आप पूरा ट्रिम करके यूज़ कर रहे हो तो जेल बेस्ड Minoxidil भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो these are the variants.
बहुत रेयरली कोई पेशेंट को टॉपिकल बेस्ड Minoxidil सूट ही नहीं हो रहा है या उनको टॉपिकली लगाना ही नहीं है, तो इन दैट सिनारियो टैबलेट्स भी आप यूज़ कर सकते हो। नाउ ये टैबलेट्स लिखनी है, ये सारी चीज़ें में से कौन सा सूट होगा, बेस्ट डिसीजन आप अपने डॉक्टर के साथ मिलके लीजिए। ट्राई कीजिए कि आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट के साथ एटलीस्ट एक बार कंसल्टेशन कीजिए और उनको ये पूछिए कि सर मुझे आगे लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करने के लिए कोई एक ब्रांड सेट करके दीजिए जो मैं हमेशा यूज़ करूँ। तो आई थिंक ऐसे आपको हेल्प मिलेगी जिससे आप अपना सही Minoxidil लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ कर सकते हो।